वो जमाना गया जब आपको गेमिंग टीवी खरीदने के लिए लाखो रुपे खर्च करने पड़ते थे और वो जमाना भी गया जब गेमिंग के लिए अलग और कॉंटेंट देखने के लिए अलग टीवी हुआ करते थे घरों में आज हैसेंस ने एक ऐसा टीवी लाँच किया है जो गेमिंग के लिए तो बेस्ट है ही आपको कॉंटेंट देखने के लिए भी इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है मैं बात कर रहा हूँ हैसेंस के टॉर्नाडो क्यूलेट की या फिर आप इसे हैसेंस एसेवन के प्रो भी कह सकते हैं मेरा नाम है विनीत पलोतरा और मैं आपको गैरंटी देता हूँ कि ऐसा यूट्यूब पे आपको कोई वीडियो ना दिखा सका है और ना दिखा पाएगा सबसे पहले आपके लिए बात जाननी बहुत ज़्यादा जरूरी है कि इस टीवी को मैंने खरीदा नहीं है यह launch होने से पहले मेरे पास आया और हैसेंस ब्रैंड ने इसे मुझे भेजा है मुझे हैसेंस ब्रैंड ने कोई पैसे नहीं दिये इस रव्यू को बनाने के लिए और मैं आपको प्रोज और पूरी डीटेल में बताऊंगा इस वीडियो के एंड में ताकि आप इसे खरीदने या ना खरीदने का फैसला खुद करें बिना किसी के इंफ्लूएंस में आये हुए अब आपको सबसे पहले यह बात बताता हूँ कि इसकी लुक्स कैसी है यह बहुत शांदार लुक्स के साथ आने वाला टीवी है जिसके अंदर आपको बेजल्स ना के बराबर देखने को मिलेंगी विच वेरी वेरी गुड तिंग और स्टाइलिंग में थोड़ा सा चेंज करा गया है इन दी बॉटम बेजल जहां आपको बीच में हैसे से बनाई है और आप पीछे एक सब वूफर लगा हुआ देख सकते हैं उसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा लेकिन पहले बताता हूं कनेक्टिविटी ओप्शन्स जो आपको कमाल की मिलती है इस टीवी के में आपको यह चार एच डिमाए पोर्ट्स देखने को मिल है यह आपको हैसेंस के इस टॉर्नाडो क्यूलेट के अंदर देखने को मिल रहे है मैं प्राइस भी आपको बताऊंगा आप भी सुनके हैरान हो जाएंगे इन 144 हर्ट्स वाले पोर्ट में एक EARC पोर्ट है विच इस HDMI 2.1 पोर्ट दो USB पोर्ट मिलते हैं उनमें से एक 3.0 पोर्ट है और एक 2.0 अब बहुत लोग मुझसे कॉमें सेक्शन में या फिर लाइश्ट्रीम में पूछते हैं कि USB 3.0 के होने से फायदा क्या होता है इस सिंपल कि आपको फास्टर डाउनलोड स्पीड मिलती है या फिर रीड स्पीड बहुत जादा फास्ट होती है पोर्ट में लगाएंगे तो वो मज़दार चलेगा इसके लाब आपको टीवी इंदर Bluetooth 5.0, Dual Band Wi-Fi और बाकी सभी जरूरी connectivity options देखने को मिलेंगी और अब हम सीधा बात करेंगे पैनल के बारे में ये एक 4K 3814-2160 के resolution के साथ आने वाला TV है ये बहुत अब्यस है लेकिन आप को 120Hz का पैनल मिल रहा है साथ में 144Hz के पोर्ट मिल रहे है और भी एक कमाल की चीज है जो आपको इसमें काफी सारी चीजे है तो मैं आपको आगे बता हूं के लेकिन पहले आपको बताता हूं कि दिस इस अ 8-bit FRC VA D-LED Q-LED पैनल ये चेक करा हूं देखो ये है ये है ये है ये अब एक पैन और पेपर ले लिए मैं आपको बताता जाता हूं कि इसके अंदर आपको कितने सारे वीडियो फॉर्माट्स की सपोर्ट मिलती है HDR 10, HDR 10+, HDR 10+, Adaptive, HLG, Dolby Vision, Dolby Vision IQ मतलब इतने सारे फॉर्माट्स की सपोर्ट मतलब इतने सारे फॉर्माट्स की सपोर्ट है थैला इतने इतनी अची बराइटनेस और यह एक बजटी भी होते हुए इतनी अची बराइटनेस वी एपैनल पांट्रास्ट रिशो की अची है जो की हमारी तेस्टिंग मी अप्रॉक्सिमेटली थर्टी सिक्सिक्स हंडर इस्टो वन कम्पनी ने या फिर अमजॉन पे इक रिद नहीं है बट हमने जो टेस्ट करा उसमें अप्रोक्शुमेटली थर्टी सिक्स हंड़र इस तु वन हमें कॉंट्रास्ट रिशु देखने को मिली विच अकॉर्डिंग नुमी वेरी वेरी गुड अब हम एक्चली में चलते हैं प्राइम वीडियो पे वहां पे हम देखते हैं HDR10 Plus Content और मैं इस टीवी से बहुत जादा स्टंड हूँ विकॉस मुझे नहीं पता था कि ये इतनी शांदार capabilities के साथ आने वाला टीवी हमें content भी ऐसा दिखा सकता है क्योंकि मुझे ये पूरी उमीद थी कि ये gaming टीवी है और ये gaming capabilities को ही showcase करेगा इससे आप HDR performance expect नहीं कर सकते इससे details expect नहीं कर सकते but on the contrary I was completely wrong colors के बार में आपको बताऊंगा में लेकिन मेरे हिसाब से जो HDR performance है which it is very very good क्योंकि मुझे ना color patches दिखे ना मुझे banding दिखी और मैं धूंडता रह गया कि मुझे कहीं पे details की कमी मिले and that was not there and that is the most beautiful part of this TV मैं हर बार अपने वीडियो में बोलता हूं कि content के लिए अलग होता है TV और gaming के लिए अलग शायद मुझे अपनी statement change करनी पड़ेगी but talking about the colors अगर मैं इन colors को बहुत जादा ध्यान से देखूं तो ये oversaturated है all three red blue and green three oversaturated है and I think Hisense is a budget brand or this is the same colors in a standard profile में हम ये बिल्कुल default settings की बात कर रहे हैं जिने आप अपने आप पूरी तरह से बदल सकते है and manually सिरफ आपको picture mode ही change करना है but I am only talking about the default settings उसके अंदर आपको oversaturation देखने को मिलेगी in all the three primary colors which I think does not look bad because over saturation करने के लिए भी आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से color को कितना जादा और कहां पर oversaturated करना है and the picture quality management यानि जो color management है वो अच्छी करी गई है आप जो भी colors देखेंगे चाहे आप प्राइम वीडियो पर देखेंगे because you like those colors, you like the kind of green that you are seeing आपको वो reds भी अच्छे लग रहे हैं आपको orange के भी shades मिल रहे हैं आपको details में भी कोई problem नहीं आ रहे है और एक ही scene के अंदर जहां पे darkness और shadows दोनों एक साथ हैं वहां पे भी आप shadows में भी details देख रहे हैं and now let us go straight to Dolby Vision और उसके लिए हम चलते हैं Netflix पे आपको इतनी शांदार performance मिलती है you know this TV supports Dolby Vision IQ now सबसे पहले आपको मैं मतलब समझाता हूँ Dolby Vision IQ और HDR 10 Plus Adaptive का ध्यान से समझे है हम TV देखते हैं दिन में देख सकते हैं और रात को भी देख सकते हैं और दिन में रूशनी होती है चाहिए अपके रूम के अंदर डारेक्ट सवलाइट न आ रहे हो लेकिन लाइट तो आ रहे होती है इसलिए दिन में आपको अलग लाइटिंग चाहिए content से यानि TV से और रात में आपको अलग lighting चाहिए यही चीज़ HDR 10 Plus Adaptive और Dolby Vision IQ करता है वो आपके अम्बियंस के हिसाब से कितनी लाइट है आपके रूम में उसके हिसाब से टीवी के कॉंटेंट में लाइट कम या जादा करता है बिना कॉंपरमाइज करे डीटेल से विदाउट कॉंपरमाइज करे डीटेल से आपको जल्दी से इसके बिले बाइट आपको बताऊंगा कि इसकी गेमिंग केबिलिटी से कैसी है बिकॉस दे आर इस थी आपको कैसे मिलेंगे डेफिनिटली बेस्ट मिलने है और इस तीवी के अन्दर ब्लक्स में किसी ताइप से कोई कमी नहीं है कॉंट्रास्ट रिशु अच्छी है 3600 इस तो वन विच इस गिविंग वेरी वेरी गुड ब्लक्स आपको ब्लक्स में भी इस तीवी कि अन्दर डीटेल्स देखने को मिलेंगी है ऐसा भी होता है अगर लाइट डार्क है तो उसके अंदर भी आपको डीटेल्स कहीं से मिस आउट नहीं होंगी इस तीवी कि अन्दर गेमिजमेंट को बहुत शांदार तरीके से करा गया है वो उसकी अप्टमाइजेशन को बहुत ढंग से करा गया है ओर साचुरेटेड हैं कलर्स बट तैट इस अनदर तीवी कि अच्छी करी गई है कि आपको कलर्स और ब्लक्स तो नहों बहुत अच् गेमिंग इनसान को एक बहुत ज्यादा अच्छा गेमर मना सकते हैं विकोज आपको गेमिंग करते हुए इतना ज्यादा मजा आएगा और जो फीचर्स हैं वो आज की डेट में भी वन अदा हाफ लाग के टीवी के अंदर भी शायद आपको ना मिले इस टीवी के अंदर आ सिर्फ आपको विएरर मिलेगी ओविएसली इस टीवी में ओविएसली आपको आटो लो लेटैंसी मोड तो मिलेगा ही लेकिन जैसे ही आप गेम मोड को ओन करेंगे और अपने प्लेस्टेशन को चैनेगे इसमें आपको टु फॉर्टी हर्ट्स का रिफरेश रेट मिलता च ना सिर्फ यही आपको इसके साथ डॉल्बी विजन गेमिंग की भी परफॉर्मेंस मिलेगी यानि आपके पास अगर ऐसी कोई गेम है जो डॉल्बी विजन फॉर्माट को सपोर्ट करती है देन दिस टीवी सपोर्ट डॉल्बी विजन इन दे गेमिंग नाव ठिंक बाउट ये फीचर ये फीचर शायद मैंने किसी भी और टीव के अभी तक नहीं देखा जिसे मैंने खुद अपने स्टूडियो में तेस्ट करा हो इस इस नेक्स्ट लेवल फीचर नाव अनादर थिंग बस मैंने आपको कहा था पैन और पेपर लेके बैठ जाहिए विसके अंदर ये फिरी संक और फ्री संक प्रीमियम की सपॉट अपर्टि लेखे गेमिंग यू कर सकते है इतनी शांदार गेमिग हो सकती है इस टीवी से कंपनी के अचाब से ब्राइंग के अचान से ये 9 millisecond के साथ अचान साहथ है बाट अनफॉरच ये अंचार लेक्र लेक्त रहटे न और भी जादा खेलना चाहता था बार बार खेलना जाता था बट काम भी करना है अब OS की बात करें आपको इसमें Android नहीं विदा OS देखने को मिलता है जो कि पहले के मुकाबले बहुत जादा इसमें अब आपको बिल्कुल भी लाग देखने को नहीं मिलेगा लेकिन अगर यह एक्सपेट करके चल रहे हैं कि Android OS की तरह आपको इसके अंदर बहुत सारी एप्स मिलेंगी आज भी विदा OS के अंदर बहुत जादा एप्स नहीं है लेकिन जितनी मेजर OTT आपस है वो आप प्री डाउनलोडड इस टीवी कि अंदर मिलेंगी इसके अलगा आपको आपको आपस मिलेंगी इसके अलगा आपको यह पहले की तीवी यूज करें उससे यह फार वर्जन बिल्कुल लेटिस्ट है और यह काफी लाइट और स्मूध हो चुका है इसकी लुक अंद्रोइड की हो चुकी है जिसमें आपको सारे कॉंटेंट की और आपके फेवरेट कॉंटेंट की टाइल्स होम स्क्रीन पे ही देखने को मिलेंगी नौ द चॉइस लेना है या फिर टीवी की केपिविलेटीज लेनी है या आपको डिसाइड करेंगे मैं नहीं अब इतना वड़िया ग मुझे लगे मतलब कोई बुराई नहीं है उसके अंदर आपको देखने में मज़ा तो आएगा लेकिन आपको जब एचडी चैनल चलाएंगे तो मज़ा आएगा तो आपको लगेगा कि हाँ अब इसके कलर भी बहुत अच्छे लग रहे हैं अब स्केलिंग और क्लारिटी म आपको अगर युएस्बी की अप्सकेलिंग करनी है तो इससे मज़ादार हो सकती है और आपको उसके अंदर एचडी मुवी देखते समय बिलकुल कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और यूविल एचडी मुवी देखते हुए तो आपको ऐसा लगा कि आपने अच्छी 4K लग काम सुनों पहले कि अंदर इसकंदर और एक सब्वूफर मिलता हिच टिखा दिखा दिया था rima or डिखां को दिखां का अपको लेकिन इसके अंदरोबश स क्लिक्ड को क्या ओटू कौलिटी मिलागी क्यूंकि मुझे इसले ने alltså थिसके निए क्या시면 दूट तरह से बैलेंस्ट है इसमें ओवर पावरिंग बेस नहीं है आपको वोकल्स बहुत अच्छे से सुनाई देंगे आपको इसके अंदर डायलोग डिलिवरी सुनने में प्राब्लम नहीं होगी जब कोई बहुत जादा पीछे से बैगराउंड म्यूजिक बेस हेवी होगा और चोटी चोटी चीजे है जो हम बेड्रूम में या फिर अफिर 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 लगाते है तो यह चोटी चीजे मैंटर करती है बाई डिफॉल्ट यह टीवी की आडियो डॉली आटमस और DTS X को सपोर्ट करती है और आपको 90% लोगों को यह बहुत अच्छी ल बन गया है ऐसा बिलकुल भी नहीं है 49W की मेरे साफ से बहुत रियलिस्टिक ओडियो है और यह आप 49W ही समझे अब बत करते हैं प्रो जन कांस की लेकिन उससे पहले आपको इस तीवी का प्राइस बताता हूं प्राइस मुझे नहीं पता क्योंकि जब तक मैं यह वीडियो कर रहा हूं यह तीवी रिलीज नहीं हुआ और जब आप यह वीडियो देखेंगे उसके एक या दो दिनो बाद यह आपको Amazon से मिलेगा इस अन्दाजे से इसके 55 इंच मॉडल जो आप समय देख रहे है इसका प्राइस उनना चाहिए लगबक 52,000 के आज पास और इसका 65 इं पीस के आजपास कॉस्ट करना चाहिए बट हैसे ने जो प्रामिस किया है इस वेरी गुड फॉर सम पीरिए यानि कुछ दिनों के लिए छे से साथ दिनों के लिए आपको इस टीवी पे फोर येर्स की वारेंटी मिलेगी अगर पहले छे साथ दिनों में आप इसे खरीदते ब्लू ओर साचुरेटेट मिलते हैं हमने जब इसकी टेस्टिंग करी तो यह आए अप्रॉक्सिमेटली एटी सिक्स परसेंट ओफ दी आरजी बी इसका क्या मतलब है आपने जो अभी वीडियो देखा उस में आपको एक ट्राइंगल सा दिखाया उस ट्राइंगल के अंदर यह कलर्स क्या आप चेंज कर सकते हैं क्या आप इसे नैचरल कलर प्रोफाइल कर सकते हैं अपने आप येस यू कैसे हम डी फॉल्ट सेटिंग्स पे इन चीजों को चेक करते हैं कमपनी ने जैसे टीवी भेजा हमने डबा खोला वहां पे टीवी रखा ऑन किया और उसी कर सकते हैं जिससे कलर आपको जैसे आपको अच्छे लगते हैं वैसे दिखेंगे दूसरा कॉन विदा ओएस के अंदर आज भी बहुत जादा अपस नहीं है आपको इसके अंदर दुनिया जहान किया सारी बहुत सारी गूगल ओएस जैसी आपस नहीं देखने को मिलें और गूगल एक बहुत बड़ा प्लाटफॉर्म है विदा ओएस उसके सामने बहुत छोटा है एन दे सेम गोज फॉर वेब ओएस टाइजन ओएस इन सभी के अंदर आपको आपस जो है जादा देखने को नहीं मिलती है डाउनलोड करने के लिए लेकिन अगर आप इसी चीज को द्यान से देखेंने के अब बढ़ता के ग्मोर्ट य यूट्ट्यूब यूट्यूब मेए बहुत कमन है लेकिन आप को दो होट की और मिलती है एक है ब्राउजर मैं आपके सामने इसके ब्राउजर को ओपन करने लगा हूँ थुरू दी रिमोट कंट्रोल एंड सी वट अब आपको इसकी अपस दिखाता हो लाइव यह देखिए अब यह अब यह अब यह अब यह सीधा आके करसर रुग गया अब मैं इसे कौन्स की समापती होती है अब आपको प्रोज बताऊंगा तो आप सीधा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे और मेरे लिंक से इस टीवी को लेंगे क्यों लेंगे मेरे लिंक से क्या फाइदा आपको मैं ब्राइंड से टीवी यूनिट या कोई भी और यूनिट एक् कॉंटेंट दिखाता हूँ जिससे आपको पता चलता है कि आपके पैसे की वैल्यू ये वला टीवी है या नहीं और उसके बाद डिसिजन आप खुद लेते हैं अगर आपको मुझे सपोर्ट करना हो तो अब जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और मेरे अफिलियेट से अपनी परचेस को पूरा करियेगा लेकिन पहले सुन लिजिए कि उसके बाद ही आपको अच्छली ममजा आएगा इस टीवी को खरीदने का और आप और आपकी फैमिली इस टीवी को बहुत ज़दा एंजॉय करेंगे ताट इस माई गैरेंटी इस टीवी के अंदर आपक पैनल है इसके अंदर गेम मोड के अंदर आप जब अपने अपने कॉंसूल को प्लग इन करेंगे थू एच डियमाए वन फॉर्टी फॉर्टी फॉर्ट्स पोर्ट तो आपको टू फॉर्टी हर्ट्स की गेमिंग केपिलिटी इस टीवी के अंदर मिलेंगी विच इस नेक् चैल्कुलेट तश कास्ट आप रिसंक और फ्रीसंग प्रीमियम यानि ऑम्ड फ्रीसंग और अमड फ्रीसंग प्रीमियम टी आप लाइसंस की कोस्ट षी देखिये पहुत जादा है और वो आपको इस टीवी के अंदर मिलती है इन इस काइंड बजए है अगर- यह 52,000 आप यह देखिए कि मैं इस टीवी को आपको जब दिखा रहा हूं तो इसकी कितनी ब्राइटनेस है जस्ट लुक अट इस मैं आपको इसकी सेटिंग्स खोल के लाइव दिखा हूंगा कि आप जो इस समय देख रहे हैं वो और स्टैंडर्ड मोड में इस शूट करना हूं इतना ब्राइट है कि अगर मैं इसे कर दूंगा तो आपको बहुत ज़्यादा ओर एक्सपोजड विडियो दिखेगा विच यू ओंट लाइक वाचिंग्ट आप रियालिटी में जब इस टीवी को खरीद के यूज करेंगे तो उसके बाद आप ज़्यादा से ज़्यादा 40% brightness पे इसे चलाएंगे and you will feel वाओ कि इसकी picture quality में details है HDR के अंदर shadows में आपको details मिल रही है colors को आप खुद manage कर सकते हैं with the you know color profile and everything which is very very good एक और प्रो इस TV के अंदर आपको HDR 10, HDR 10+, HDR 10+, Adaptive, HLG, Dolby Vision, Dolby Vision IQ इन सारे video formats की support मिलती है इसका मतलब simple terms में यह है कि no matter which video format the content supports यह TV उसे पहतरीन तरीके से उसी format में play करेगा और आपको दिखाएगा यह एक बहुत शांदार चीज होती है Hisense ने you know Hisense has done one thing in this TV no stone unturned और यही चीज आपको इसके अंदर मिल रही है और मुझे M.E.M.C. बिलकुल इसकी ठीक लगी you know कोई motion blur मुझे कहीं से नहीं दिखा इसकी audio quality is awesome It is not the best. आप cinematic experiences से expect नहीं कर सकते लेकिन मैंने जैसे कहा कि 90% लोगों की cinematic experience की need नहीं होती है वो अपनी TV से audio quality अच्छे से सुनना चाते हैं They want to feel the music, they want to feel the background music और उसी के साथ साथ वोकल्स को बहुत अच्छे से सुनना चाते हैं And that this TV is really doing well और यही चीज मुझे बहुत अच्छे लगी इस TV में मैं हर वीडियो के अंदर यह बात जरूर बोलता हूँ कि एक gaming TV को खरीते समय आप gaming capabilities के लिए भी बहुत जादा पैसे पे करते हैं उसके प्राइस में इस TV को देखके ऐसा थोड़ा थोड़ा लगता है और थोड़ा थोड़ा नहीं Gaming capabilities इस TV के अंदर बहुत जादा शानदार हैं लेकिन at the same time आपको content देखने में भी उतना ही मज़ा आएगा कहीं से कोई compromise नहीं करा गया है आपको कैसा लगाई है TV और कैसा लगाई है वीडियो दोलों बताईएगा मुझे comment section में और मैं आपको मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में बहुत ही जल्दी उससे पहले आपके लिए दो suggestions छोड़के जा रहा हूँ इनहीं भी जरूर देखेगा मैं आपको मिलता हूँ जल्दी thank you very very much